नमस्कार, सबसे बड़ा सवाल देख रहे हैं आप और मैं हूं आपके साथ दिव्या सिंह। दिल्ली के मंत्री आतिशी ने सनसनीखेज दावा किया। उन्होंने कहा, जेल में केजरीवाल की हत्या की साजिश रची जा रही है, केजरीवाल की जान को खतरा है, आरोप खतरनाक है, लेकिन आम आदमी पार्टी कोई साक्ष्य या सबूत नहीं दे पा रही है कि आखिर उन्हें क्यों लगता है कि केजरीवाल की जान खतरे में है। आतिशी के बाद संजय सिंह भी मैदान में उतरे और हर चैनल पर घूम घूम कर इसी आरोप को दोहराया कि केजरीवाल की जेल में हत्या की जा सकती है। इतना ही नहीं, आम आदमी पार्टी इस शिकायत को लेकर इलेक्शन कमीशन भी पहुंची है। सबसे बड़ा सवाल है कि आम आदमी पार्टी के आरोप के पीछे सच्चाई क्या है। इसी पर चर्चा करने के लिए मेरे साथ स्टूडियो मौजूद है capital tv के editor in chief doctor Manish Kumar. Sir, आपका स्वागत है।
धन्यवाद।
इतने बड़े आरोप लगाए गए हैं आम आदमी पार्टी की तरफ से, इसके पीछे की सच्चाई क्या है?
देखिए, जान पे खतरा आ गया है, हत्या की जा सकती है, मारा जा सकता है, और ये लोग प्रेस कॉन्फ्रेंस कर रहे हैं, सड़क पे नहीं उतरे, एफ I R दर्ज नहीं कराया, कोर्ट में ये बात नहीं कही। भाई, इंडिया गठबंधन के लोगों से भी बातचीत कर लिया होता, बाकी सारे लोगों का भी बयान आता।
हम्म
अगर इतने महान लीडर की जान को खत्म करने की साजिश रची जा रही है तिहाड़ जेल के अंदर और आप ये खाना पूर्ति कर रहे हो, तो साजिश तो आम आदमी पार्टी कर रही है केजरीवाल के साथ कि इतनी बड़ी खबर आ गई और आप सिर्फ जो रेगुलर प्रेस कॉन्फ्रेंस होता है बस वही करके आप बैठे हुए हो। भाई, तिहाड़ के बाहर लाखों लोगों को लेकर के बैठ जाना चाहिए था। भगवंत मान को बाकायदा पंजाब के अंदर सब कुछ बंद कर देना चाहिए कि मेरे इतने महान लीडर की जान खतरे में है, लानत है ऐसी सत्ता के ऊपर। ये हो रहा है क्या? नहीं हो रहा है। क्या कह रहे थे ये लोग कि हम भगत सिंह के चेले हैं, जेल से नहीं डरते। हाँ, अभी एक महीना पूरा हुआ नहीं है, डर के मारे कलेजा धुक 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 कर रहा है। और ये साजिश, जान से मारने की साजिश, ये तो किसकी किसकी नहीं हो गई। मनीष सिसोदिया को भी मारने की साजिश हो चुकी है। ये संजय सिंह, ये अपने आप को बब्बर शेर बताता है, लंबे चौड़े भाषण देता है। ई डी की हिरासत में जब इसको पकड़ के लेके जाया गया, दूसरे दिन की बात है, ई डी के कुछ अधिकारी रात में संजय सिंह के पास पहुंचते हैं और उनको कहते हैं कि तुगलक रोड थाने में आपको शिफ्ट कर रहे हैं आज की रात। सारी बहादुरी जो है ना, निकल गई, हवा हवाई हो गई। ये डर से थरथर कांपने लगा, वहीं जमीन पे बैठ गया, कहा कि मैं नहीं जाऊंगा। क्यों उसको शिफ्ट क्यों कराया जा रहा था? ईडी के अधिकारियों ने कहा कि भाई मंथली हमारे पूरे ऑफिस के अंदर वो मॉस्किटो को भगाने के लिए वहां पे गैस छिड़काव होता है, तो अगर उसको छिड़काव कर देंगे तो फिर आप सो नहीं पाओगे, तो आप जो है तुगलक रोड थाने पे, वो भी दिल्ली में ही है, वहां पे आपको अच्छी व्यवस्था है, लुटियन जोन का थाना है वो, वहीं पे आपको रखते हैं।
छिड़काव हम्म
आम आदमी पार्टी ने प्रेस कॉन्फ्रेंस करके कहना शुरू किया भाई मेरी जान को खतरा है। उनको लगा कि भाई इसको ईडी कस्टडी से कहीं उठा के ले जाया जाएगा, चार पांच गोली मार के खत्म कर दिया जाएगा। ऐसे ऐसी बुद्धि है इनकी। अब क्यों ऐसा किया कि भाई हमको टॉर्चर किया जा रहा है, हमको प्रताड़ित किया जा रहा है, हाय रे हाय मुझे, मैं तो बिल्कुल, ये विक्टिम कार्ड खेलने की आदत है। लेकिन ये विक्टिम कार्ड नहीं है, बड़ा चालू चतुर है ये तिहाड़ी। ये तिहाड़ी सीएम जो है वहीं से बैठे बैठे जो है घनचक्कर अपना चलाता रहता है चारों तरफ। इसको समझ में आ गया है कि अब निकलना मुश्किल है। जैसे मनीष सिसोदिया का डेढ़ साल हो गया, लगभग सवा साल से ऊपर हो ही गया है।
हम्म
केजरीवाल के खिलाफ भी वैसे वैसे सबूत है, वही सब कुछ है और कहीं ज्यादा है, इसकी रिस्पॉन्सिबिलिटी और कहीं ज्यादा है। मनीष सिसोदिया ने तो सुप्रीम कोर्ट में जाकर के कह दिया था कि my Lord ये मेरा पर्सनल डिसीजन नहीं था,
हम्म
ये कानून बनाया गया, इसमें लूट हो गया, ये हो गया, वो हो गया, ये मेरा अकेले का डिसीजन नहीं है, मैं तो सरकार के लिए काम कर रहा था। तो डिप्टी सीएम के ऊपर कौन? सीएम। ये तो ये भी नहीं कह सकता कि इसमें हमारा कोई रोल नहीं है, क्योंकि कानून में बदलाव बिना सीएम के सहमति से किसी भी देश में नहीं, किसी भी राज्य में नहीं हो सकता।
हम्म जी
तो आप जान गए हो कि बचना मुश्किल ही नहीं, नामुमकिन है। तो आप क्या करोगे? आप छटपटाना चालू करोगे। अभी से शुरू कर दिया कि मैं तो बीमार हूं। अब मुझे एक चीज बता दे कोई, ये जो झूठे लोगों का ये जो गैंग जो बनाया है आम आदमी पार्टी, संजय सिंह ने भी कहा, आतिशी ने भी कहा कि भाई तीस साल से मुझे डायबिटीज है, है ना, मतलब अभी पचास पचपन साल उम्र होगी तो बीस पच्चीस साल में ही तुमको शुगर की बीमारी शुरू हो गई।
हम्म हम्म
हाँ, किसको बेवकूफ बना रहे हो?
और कोर्ट के अंदर जाकर के आप कहते हो कि बाईस साल से है। तो पहले ये तय कर लो तीस साल से तुमको शुगर की बीमारी है या फिर बाईस साल से।
बाईस साल से।
हर सेंटेंस में झूठ। अब उसके बाद क्या होता है कि आप जो है एक एप्लीकेशन देते हो। किस लिए एप्लीकेशन देते हो? एप्लीकेशन इस चीज के लिए देते हो कि हमें डॉक्टर से कंसल्ट करना है, रोज करना है, पंद्रह मिनट करना है। और ये पंद्रह मिनट क्यों चाहिए? सिर्फ डॉक्टर से नहीं, बगल में धर्मपत्नी भी होनी चाहिए, सुनीता केजरीवाल, ताकि डे टू डे क्या चल रहा है, क्या होना चाहिए, आज यहां ये कर दो, वहां ये कर दो, क्योंकि इलेक्शन है। यहां हर उम्मीदवार मांग रहा है पैसा, कि पैसा नहीं होगा तो हम कैसे कैंपेन करेंगे, वोटिंग डेट आ जाएगा, पैसे नहीं मिलेंगे, और पैसा कहां किसको दिया जाए ये कौन बताएगा? केजरीवाल के अलावा कोई दूसरा व्यक्ति इस पर डिसीजन नहीं ले सकता।
तो जेल के अंदर से ही बैठे बैठे वो गाइड करना चाहते हैं।
राइट। और इसके लिए इसने ये बुनना चालू कर दिया कि मुझे तो शुगर की बीमारी है, ये है, वो है, फ्लक्चुएट कर रहा है। अब आप समझिए कि सब कुछ मेरा फ्लक्चुएट कर रहा है। कल क्या घनघोर बेइज्जती हुई, किस तरीके से पूरी तर, पूरा गेम इन लोगों का चौपट हो गया।
हम्म
और उसके बाद आप जुडिशरी के ऊपर दबाव डालना कि देखिए जान जो है वो खतरे में है, my Lord ये अलाउ कीजिए। तो भाई ये धूर्तता करते करते जज साहब लोग भी अब समझ में आ गया है कि इन लोगों के बात के ऊपर भरोसा नहीं करना है। सोमवार को फैसला आएगा कोर्ट का, और मैं आपको बता दूं जो मेरा जो कॉमन सेंस कह रहा है वो यही होगा कि एम्स के एक पैनल बना दी जाएगी, कि डॉक्टरों का पैनल पहले तय तो हो जाए कि भाई, क्योंकि आतिशी मार्लेना कभी कहती है कि ब्लड शुगर जो है छियालीस पहुंच गया है, कभी संजय सिंह कहता है भाई तीन सौ पहुंच गया है, पहले ये तय ही नहीं हो पा रहा है लो ब्लड शुगर है या हाई ब्लड शुगर है।
केजरीवाल भी सोच रहे होंगे जेल में।
भाई वो तो देखिए, वो तो किसी तरीके से वो एक एक इंच बढ़ना चाह रहा है कि भाई किसी तरीके से, क्योंकि उसको मालूम है पार्टी टूट रही है। तो ये जो आरोप लग रहा है कि केजरीवाल की हत्या की साजिश रची जा रही है ना, इन लोगों को मालूम है कि डेढ़ साल अगर केजरीवाल मनीष सिसोदिया की तरह जेल में रह गया तो आम आदमी पार्टी, अरविंद केजरीवाल, सबकी राजनीतिक मौत हो जाएगी।
तो राजनीतिक मौत से बचने के लिए अलग अलग, अभी तो पहला दाव चला है ये, कोर्ट से इसमें झटका लगेगा तो फिर कोई दूसरा कोई दाव करेगा, फिर कोई कैसे आपने देखी कैसे मनीष सिसोदिया मेरी बीबी बीमार है, फिर ये सत्येंद्र जैन मैं बीमार हूं।
हम्म
अब देखिए सारे लोग, ये संजय सिंह बेल मिल गया, उसको एक्सपेक्टेड नहीं था कि भाई ईडी वाले जो है वो मना कर देंगे कि नहीं चाहिए, इसको तो लग ही रहा था, इसलिए पहले से कर दो लीवर खराब हो रहा है। अभी लीवर ठीक हो गया, जेल से निकलते लीवर ठीक, नहीं तो व्हील चेयर पे जा रहा था कि चल नहीं पा रहा हूं, और अगले दिन बेल मिलते ही वो कार के छत के ऊपर खड़ा हुआ भाषण दे रहा था।
और अचानक से
तो आप ये समझिए कि कैसे धूर्त है ये लोग, लेकिन सनसनीखेज बातें करनी है, कोई सबूत नहीं देंगे।
हम्म
आज तक इसने जिस किसी के ऊपर आरोप लगाए, क्या कोई सबूत दिया इसने कभी किसी एक व्यक्ति के खिलाफ? ये इतना बड़ा झूठा है। और ये कह रहे हैं कि भाई हम जाएंगे इलेक्शन कमीशन के पास, जाओ भाई, क्योंकि जो सारी चीजें का जो खुलासा हो रहा है, खाने में आम खा रहे हो, मिठाई खा रहे हो, चीनी वाला चाय पी रहे हो, हैं, केला भी गटक रहे हो, हलवा पूड़ी खा रहे हो, और साथ में चार चार अंडे भी दबा रहे हो, चार अंडा नवरात्रा के दौरान। ये कहता है कि भाई हम बहुत बड़े सनातनी हैं। तो ये फ्रॉड लोग हैं। और ये सारी चीजें किसके आदेश पे बाहर आई? कोर्ट के आदेश से। क्योंकि आपने कहा कि भाई मेरा शुगर लेवल ये है वो है सारा कुछ, जज ने पूछा कि भाई क्या खाते हो जरा बताओ, तो जज ने मांगा था। तो जैसे वो एक्सपोज हो गया, किसकी कली खुल गई, ये दुनिया के सामने पूरी तरीके से आप ये समझिए कि इसका पर्दाफाश हो गया, इसके झूठ और प्रपंच का। तो बस छाती पीट के चिल्लाने लग गया कि जान को खतरे में, जान खतरे में, जान खतरे में। अब दिक्कत क्या है कि मीडिया वाले जो है वो सब एडवर्टीजमेंट का जो है वो नमक का जो है वो कर्ज जो है अदा किया जा रहा है।
इसलिए आप नेता जब इंटरव्यू देते हैं तो क्रॉस क्वेश्चन भी नहीं होता।
कोई नहीं पूछेगा, वो शर्त है, वो शर्त है। इवन पब्लिक वाला जो प्रोग्राम होता है, आम आदमी पार्टी वाले जाते हैं तो साथ में अपने साथ लोगों को लेके जाते हैं कि वहां कुछ भी वो करे, ताली बजाए लोग। ये इस तरह की सेटिंग है। तो ये देखिए जज साहब लोग भी जो है धीरे धीरे समझ गए हैं कि इन लोगों का जो है खेल कितना जो है वो पेचीदा है।
बहुत बहुत धन्यवाद सर तमाम जानकारी के लिए।
धन्यवाद।
तो तिहाड़ में भी केजरीवाल की तरफ से नए नए ड्रामेबाजी देखने को मिल रही है, वहीं बाहर आप नेताओं के झूठ का पर्दाफाश होता जा रहा है। बार बार पकड़े जाने के बाद भी आप नेता अपनी हरकतों से बाज नहीं आ रहे हैं और इस वजह से केजरीवाल की मुश्किलें बढ़ती जा रही हैं। सबसे बड़ा सवाल में आज के लिए इतना ही। अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लीजिए, हमारे वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, हमारे वीडियो पर कमेंट करके जरूर बताएं कि आपको हमारी खबर कैसी लगी। धन्यवाद।